आईए, बढ़ते आगे सिद्दार जी से करते हैं मुलाकात सिद्दार जी सुक्रवाद, खीइम बताईए वह आजके बाजार के अनरूपी है बाजार में अभी कुछ जिज़नों से वॉलेटिलिटी है बजेट के गौधिन के पाद तो आपको सेक्टर के जायन को चुनना की जिसको मैं कहता हूँ शार्प्स तो आज का जो फीम है वो है सेक्टोरल शार्प्स क्यों कि यह बहुत ही मोनोपोली के करीब के बिजनस है बहुत ही को पॉली मतलब दोटी एकाद एकाद दो प्लेयर या खुद अपेले ही है लीडर है हा साइज मेकर है यह और यह नई चुटियों को गल्दी से एडाप्ट कर लेते हैं और अपना बिजनस बड़ा कर देते हैं और यह स्ट्रॉंग, स्ट्रॉंगर, स्ट्रॉंगर बड़े ही बनते जा रहे है और यह और बड़े बनते जाएंगे इन तक स्वार्च ना बहुत के आये है, Sektoral Sharks Sharks? शाक्टिंग जाना देगिया आपने? कहाँ? नाम तो भाहिंत ही आये आया सबढ़िए, मैं तो, इतना मैं Stalks को जानता हूं से जाद़र मैं Enlis को जानता हूं बढ़िया है अच्छी थी मैं अब बताइए स्टॉक्टर कौन कौन से चुने कितना कितना प्रेसा किस स्टॉक में लगाना है कितना रिटन के लिए बिल्कुल एनरजी शेक्टरल साक्ष में ऐसे खरीदे जो कम्पनियों के पास पॉच्ण बहुत मुश्किल हो चार कम्पनी है जब से पहले एले इंटी जब इंफ्रस्ट्रक्ट्ट्र क्यापेटल गूट्स का जाएंट 2298 2300 के करीब के टारेक लिए 30 उपे लगाए अब यह कर्यां रिप्रस्ट्रक्ट्ट्र की चालीज परसें पैतानीस परसेंट इंफ्रस्ट्रक्ट्र से आती है अट सक हजार करोर का तो यह साल में और दुख है 15 % के और दुख्ण हो रहे है रेविन्यू 19 % और प्रॉपित अप्लिटी की पर से गुरोगा एन एंटी का जमदार और जाएंट शार्क है ये अपने इंडस्ट्री का दूसरी शार्क वो है हाउसिंग पाइन्स NBST सबसे बड़ी NBST HDST Limited HDST Limited पर खरिदारी की राय है तार्गेट होगा 3450 अपीक रुपे लगा है 100 रुपे में से ये सब्से बड़ी है इंडिविजियल इंटी जो लोन बुक है हाउसिंग लोन बुक वो 79% है टोटल लोन ग्रोष 11% और डिसेंबर 21 तक का जो एउवेम है वो 6 रात करोर के थोडा का उपर और तोटल लोन ग्रोष जो हो रहा है वो 17% चो बुड़ा है कौर्टी बहतरीन एसेट कॉलेटी वाली कंपनी HDFC लिमिटेज कौर्टी बहतरीन गमनी तीसरे शार्ट तीसरा शार्ट जो है और वो मोनोपुली बिजनस है इंडिया एनजी एक्स्चेंज आई-ई-एक्स तार्गेट होगा 317 का 317 20 रुपे लगा है सौ रुपे में ते 95% मार्केट है डेक्स प्री बैलेंची रिजर्च इसके दंदार है 38% मुनापो में उच्छाल देखा सिक्स्टी एक परसेंट का मार्जिन और बहुत सरे दूसरे प्रोड़क्ट भी ला रहे हैं जैसे कि नैच्रल गया वगएरा वगएरा और रेगुलेटरी स्टेल्विंग जैसा कर चाहती है ऐसा बिजनस को और बढ़ावा दे ती चौती कम्स्ची होगी इसने बच्छेव़स पर बीट लगाया और यह कंप्सी के 5 लो से उपपर के डीमैट अकाउंट्स एक प्शन परसेंट का मुनापों ने उच्छाल देखा है बहुत ही बैंक्टिरिंग कमनियों खा जाते हैं लाइट के आईटियों ते भी बोहुत गेर सारे अकांट्स कु एक सवाल सिद्दार जी के लिए और कुनाल जी के लिए और बाकी में भी आप में से एक्सपर्ट जो भी इस पर एक्सपर्टाइज रखते हो उनी सब के लिए यह मतलब डार्क होट्स क्यों वाइट होट्स क्यों नहीं अई अदिशिता आप से लिए आप में वाइट होट्स क्यों अदर नहीं को शूप्ष अग्सुलदी अदर यह मतलब सब्सक्राइज नहीं जाता है और भी यह शुने नहीं पात सित्रेक्स क्यों पर फॉप्स्तस पॉप्स्तसूं जाकुडाजी, आबसाही है अजी देखें, आमतोर पर अनिजी विभा के उपलक्ष पे जो घोरी का इस्तमाल होता है जाँचंटी आनिजी सफेद होती है त इसलिए अनिजी डार्क होर्स मतलब की नई detto, my money works if you don't spend anything help we bought these, it was hard for you आज़ेद कहा होती है अरे सफेश ढूलने से ही मिलती और आनेजी यहां तो सफेश गोड़ी का चलन है अनेजी हमारे आँ डेली में सुमीजी आपने आनेजी मैं तो हपेश में पैठा रहा शुमीजी आप में तो रहसी कमेंट करें एक भाँ चलिए बढ़ियाच जो जिसनी गोडी पर बैठाओ आपका विवाहिक जवन सुख में रहे लंबा चले वो चुपकारद है तो चलिए डार्क होट मतलब यही मानने कि डार्क होट मतलब ज्यादा जोड से भागेगा तो यही है कि इस क्यालाव और कोई रिसर्च है बिल्कुल तरही है और लंबा भागता है जादा चीजी से भागता है और लंबा भागता है वाइफ होट टे कुंकाबले और मैं मानतो हूँ कि अभी डार्क होट का जमाना सुदा से पीछे होते जा रहा है तो अब सी यह शार्क जायंट कि थोड़ा दन्यवाद देता हूँ जेय को आपने सड़ी समय पर जही ने आपको बचा लिया बताके कि डार्क होट जादा जोर से बागता बागी में से किसी को पता रही था बागने वाला मामला तो यह है आपके लिए बढ़िया है तो यह है आपके लिए बढ़िया स्टॉक्स के चार स्टॉक्स एलन्टी, HDFT, CDSL और IEX यह है शुदार जी के इस हफ्ते की सेक्टरल शाक्स यह है बहत्री किक सिमीजी तयार है अपने लॉन स्टॉक शेर के साथ सिमीजी बताईए